Hello everyone, welcome to Taste of India.
गर्मी के मौसम में कोई भी गेस्ट आए या खुद और बच्चों के लिए भी स्नैक्स बनाना चाहें तो आलू अगर ना डालना चाहें और फिर भी चटपटा और कुरकुरा स्नैक्स बनाना चाहते हैं तो ये Lauki Ke Snacks काफ़ी अच्छे रहेंगे। वैसे भी आलू बहुत सारे लोगों को खाना मना होता है, ऐसे में ये समझ नहीं आता कि उन लोगों को क्या सर्व किया जाए। ये कुरकुरे और चटपटे स्नैक्स ऐसे में आप बना लें। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। इस स्नैक्स को बनाने के लिए एक लौकी ले लें। ये आधा किलो के करीब की है, यानी कि छोटी सॉफ्ट जो नाजुक सी होती है, यानी कच्ची वाली लौकी लेनी है। वैसे आपको अगर थोड़ी बड़ी मिलती है तो उससे भी स्नैक्स बन जाएगा, पर बनाने का तरीका आप लास्ट तक ज़रूर देखें, तभी परफेक्ट रेसिपी आपकी भी तैयार होगी। छील कर दोनों साइड से लौकी को कट करें, फिर धो लें। इसके बाद लौकी जितनी भी बड़ी हो उसके दो हिस्से कर लें। इस तरीके से बीच से कट कर लिया है मैंने और इसे ग्रेट करना है, पर ग्रेट करने में थोड़े बारीक वाले तरफ से ग्रेट करें। और ये भी ध्यान रखें कि जब साइड से ऐसे ग्रेट हो जाता है तो बीच का पोर्शन जहाँ पर थोड़ा सा बीज वगैरह होता है उसको छोड़ते हुए ग्रेट करें और बाकी बीज का जो पार्ट है इसको हटा देती हूँ और दूसरे पार्ट से भी ऐसे ही ग्रेट करके साइड का हिस्सा ले रही हूँ। इस तरीके से पतले और बारीक लच्छे लौकी के रेडी हो चुके हैं और जो बाकी बची हुई लौकी है उससे आप सब्जी या जूस प्रिपेयर कर सकते हैं। अब एक कढ़ाई को आंच पर चढ़ाकर 2 चम्मच के करीब इसमें तेल डालें और तेल गर्म हो जाने पर 1 चम्मच साबुत जीरा और अदरक और हरी मिर्च को कूट कर डाला है मैंने। धीमी आंच पर आधा मिनट पका लें, फिर आधा चम्मच सफ़ेद तिल डालें। ना हो तो इसके बिना भी बन जाएगा, पर स्वाद इससे थोड़ा बढ़ जाता है। आधा मिनट फ्राई करने के बाद यहाँ पर कद्दूकस की हुई लौकी डालें और तड़के के साथ इसे मिक्स कर लें। ये मिक्स हो चुका है। अब यहाँ पर नमक डालें, जिससे लौकी को गलने और पकने में आसानी होगी। और जब तक इसमें से पानी सूख ना जाए आप इसे पकाते रहें। आंच मीडियम पर रखें और इसे बस 2 से 3 मिनट ही पकाएं, क्योंकि ये बाद में भी पकेगा। पानी सूख चुका है इसका। तो यहाँ पर नॉर्मल पानी 1.5 कटोरी डाला है मैंने। पानी को नाप कर ही डालें, क्योंकि इसी के अकॉर्डिंग सूजी भी डालेंगे। आंच तेज करें। इस तरीके से उबाल आ रहा है तो ये 3/4 कटोरी सूजी ली है मैंने। 1.5 कटोरी पानी में 3/4 कटोरी सूजी, यानी सूजी का डबल पानी डालना है। थोड़ा थोड़ा करते हुए इसे मिक्स करेंगे और आंच धीमी कर लें एक बार मिक्स करने के बाद। देखिए इस तरीके से थोड़े थोड़े बैचेस में सूजी को डालें और एक हाथ से मिक्स करते रहें। इससे कोई भी लम्स यानी कि गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी।
सभी को मिक्स कर दें और आंच अभी धीमी ही रखें। फिर इसमें बारीक कटी धनिया पत्ती और अच्छा दिखने के लिए Chilli flakes डालें। अगर आपको ना पसंद हो तो लाल मिर्च को अवॉइड कर सकते हैं। देखिए सूजी धीरे धीरे फूल कर ज़्यादा हो जाती है और नीचे से सूजी का पानी भी सूखने लग गया है। इस तरीके से आप चेक करके देख लें। आप यहाँ पर नमक भी चेक करके देख सकते हैं। मुझे हल्का कम लग रहा है इसलिए थोड़ा सा मिक्स कर रही हूँ। इसे ठंडा करने के लिए एक बड़े चौड़े मुंह वाले बर्तन में निकाल कर रखें। फिर इसे हल्का ठंडा होने के बाद ही गूंधें, हाथ को जलने न दें, पर बिल्कुल भी ठंडा नहीं होने देना, यानी कि ज़्यादा अगर ठंडा हो जाएगा तो इसके गोले यानी कि बॉल्स बनाने में हल्की मुश्किल आएगी और उसमें क्रैक हो सकते हैं। छोटे छोटे लेमन साइज़ के ऐसे बॉल प्रिपेयर करके रख लें और हाथ को पानी से या तो तेल से चिकना करें। उसके बाद बॉल्स को इस तरीके से घुमाते हुए अच्छे से और हल्का पेड़े की तरह चपटा करें, चारों तरफ से ऐसे चिकना कर लें। ऐसा करने से ये तलने के समय फटते नहीं हैं। आप चाहें तो गोल या तो सिलिंड्रिकल अपनी पसंद के आकार में इसे बना सकते हैं। इसे बनाकर आप फ्रिज में भी रख सकते हैं, 2 दिन तक अच्छा बना रहता है। एयर टाइट बॉक्स में भरकर रख दें और जब गेस्ट आते हैं तब आप इसे तल सकते हैं और अगर तुरंत भी तलना चाहें तो तुरंत भी तल सकते हैं। अभी मैं आपको तल कर दिखाती हूँ। एक कढ़ाई में तेज़ आंच पर तेल को गर्म होने दें। चाहें तो शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, पर हल्की उसमें क्रिस्पीनेस कम हो जाती है। ये बिल्कुल भी नहीं टूटते हैं। आंच तेज़ रखें, इससे ये तेल को सोखते भी नहीं हैं। एक साइड से गुलाबी हो चुके हैं तो पलट लें। दोनों साइड से क्रिस्पी होने पर हल्के होकर ऊपर आ जाते हैं। सारे कटलेट्स गोल्डन और क्रिस्पी हो चुके हैं तो इस तरीके के झारा से निकालें, जिससे एक्स्ट्रा तेल निकल जाएगा और ये बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनेंगे। दूसरे बैच के कटलेट्स को भी मैंने ऐसे ही तल लिया है। आप भी बनाएं और गर्मा गर्म खाएं। क्रिस्पी और चटपटे ये घिया के कटलेट्स अच्छे लगे तो लाइक और शेयर करें।